नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime Tv और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम में। दीपावली का पर्व, दीपावली का पर्व पूरे देश में बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। कहा जाता है कि इस दिन बुराई पर अच्छाई की जीत हुई थी, यानी कि अंधकार से प्रकाश की ओर जाने वाला ये पर्व है। हम इस दियों से अपने पूरे घर को सजाते हैं और बाजार में देखिए रौनकें भी दिखने लगी हैं। धनतेरस से इसकी शुरुआत होती है, फिर दीपावली तक ये पर्व आता है और तमाम तरह की इसमें तैयारियां की जाती हैं। लेकिन हम आज इसी विषय पर जानेंगे कि किस तरीके की हम लोगों को खरीदारी करनी चाहिए, किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किन किन विशेष बातों का ध्यान रखें ताकि हमारे घरों में धन की वर्षा हो। और आज इसी विषय पर हमारे साथ चर्चा करने के लिए मौजूद हैं कंचन द्विवेदी जी, जो कि एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं, भगवताचार्य हैं, राम कथा वाचक भी हैं। कंचन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
जी, सबसे पहले मैं ये आपसे जानना चाहूंगी कि दीपावली का पर्व है देखिए, और तमाम तरह की लोग तैयारियां करते हैं, खरीदारी करते हैं, तो धनतेरस के दिन किन किन बातों का ध्यान रखें और किन किन चीजों को वो खरीदें?
हाँ जी, बिल्कुल, मैं आप सबके सम्मुख प्रस्तुत हूँ जो कि दीपावली का त्योहार है, जिसको कि बुराई से अच्छाई की तरफ बढ़ने का त्योहार कहा जाता है, पर्व कहा जाता है। हम लोग तब से, जब से राम आए हैं तब से आज तक मनाते चले आ रहे हैं और बहुत सारी प्रक्रियाओं को लेकर के हम इस त्योहार को देखते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि हमें इस त्योहार को एक समय और नक्षत्र के हिसाब से भी देखना चाहिए, क्योंकि समय का प्रभाव बहुत होता है और अगर हम उस समय के हिसाब से कार्यविधि को संभालते हुए कार्य करते हैं या त्यौहार पर्व मनाते हैं तो हमें उसका लाभ होता है, और अगर हम नॉलेज के साथ नहीं मनाते हैं तो हमें उसका कुछ ना कुछ लाभ की जगह नुकसान भी होने लगता है।
बिल्कुल।
इसलिए ये चीज़ों का बड़ा ख्याल रखना चाहिए। तो इसलिए मैं कहना चाहूँगी कि आप क्या खरीदें और क्या ना खरीदें, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि हमें जो भी हम खरीद रहे हैं उससे हमें लाभ हो। तो मैं कहूँगी कि सबसे पहले आपको ये ख्याल रखना चाहिए कि आप सबसे पहले जो खरीदने जा रहे हैं तो धातुओं में हम पीतल को खरीदें, धातुओं में हम सोने को खरीदें, धातुओं में हम चांदी को खरीदें। क्योंकि कभी-कभी नंदिनी क्या होता है कि हम लोग त्योहारों में इतने उत्साहित होते हैं कि हम बर्तनों की जगह कुछ भी खरीदने चले जाते हैं और हम ये बिल्कुल नोटिस नहीं करते कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये बर्तन एल्युमिनियम का हो रहा हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये बर्तन लोहे का हो रहा हो।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मैं आपसे विशेषकर आपसे कहना चाहती हूँ कि इस त्योहार पर आप लोहे का बिल्कुल ख्याल रखें कि लोहा बिल्कुल भी आपके घर इस दिन धनतेरस के दिन नहीं जाना चाहिए, क्योंकि लोहे का जो परिणाम होता है घर में जाने का वो शनि का प्रभाव डालता है, कारक शनि का होता है। इस कारण से हमारे घर में मानो कि आप, मैं कह सकती हूँ कि आपके घर में शनिदेव पधार रहे हैं और शनिदेव का सभी मतलब जानते हैं कि उनका उस दिन आगमन तो बहुत ही ज्यादा अशुभ हो सकता है, इसलिए उस दिन, उस समय और नक्षत्र के दिन आपको लोहा बिल्कुल भी अपने घर नहीं लाना है। और दूसरी बात ये भी ख्याल रखना है कि आपको उस दिन कोई भी धारदार हथियार अपने घर पर नहीं लाना है। और दूसरी बात, आपको एल्युमिनियम की कोई भी धातु का सामान अपने घर नहीं लाना है, क्योंकि जो एल्युमिनियम है वो भी हमारे यहाँ राहु का कारक माना गया है। तो राहु कह सकती हूँ कि उस दिन आप राहु को आमंत्रण दे रहे हैं और राहु भी उस दिन बहुत ही ज्यादा आपको खतरनाक प्रभाव दे सकता है, इसलिए उससे ना लाएं। और पीतल लाना चाहिए, क्योंकि पीतल हमारे आज धन्वंतरी का जो त्योहार है, धन्वंतरी भगवान के हिसाब से मनाया जाता है, उनके प्राकट उत्सव पर मनाया जाता है, इसलिए धन्वंतरी की पूजा भी करते हैं। और धन्वंतरी जब समुद्र मंथन के समय प्रकट हुए थे तो वो पीतल का कलश लेकर के प्रकट हुए थे। पीतल यानी कि बृहस्पति ग्रह को मजबूत करता है, बृहस्पति का गुरु का कारक होता है, तो वो हमें हमेशा शुभ फल देता है। सोना भी हमें शुभ फल देता है, इसलिए हम लोग धनतेरस के दिन सोना और पीतल खरीदते हैं। तो इन चीजों का हमें बहुत ही ज्ञान होना चाहिए और हमें इस समझदारी के साथ में इस पर्व में हमें इन चीजों की खरीदारी करनी चाहिए। और नंदिनी, जैसे कि लोगों को ये भी नहीं मालूम है कि हमें और भी छोटी-छोटी चीजों में क्या हमें सावधानी बरतनी है और क्या लेना है। तो जैसे कि बहुत छोटी चीजें हमारे गृह में, हमारे घर में, लेकिन बहुत बड़ी भी है, जैसे कि झाड़ू।
जी।
सभी को मालूम है कि झाड़ू बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे घर की सफाई के लिए। हम उसे प्रयोग करते हैं, क्योंकि अगर सफाई नहीं होगी तो माँ लक्ष्मी का पदार्पण नहीं होगा, या कहें कि घर में कोई भी नहीं आएगा अगर सफाई नहीं होगी तो फिर माँ लक्ष्मी कैसे आ सकती है।
जी।
तो सबसे पहले हमें इस दिन झाड़ू खरीदनी है, क्योंकि मत्स्य पुराण के अनुसार झाड़ू को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है और इसलिए सबसे पहले जब हम झाड़ू लगाते हैं तो माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और हमारे घर आती है।
जी।
इसलिए एक नहीं, इस दिन हमें दो झाड़ू खरीदनी है, एक सीक वाली झाड़ू और एक जो बहुत ही नहनी वाली झाड़ू होती है। दोनों प्रकार की झाड़ू को खरीदना है और उसे अपने गृह में ले जाना है। इसके बाद कहते हैं कि माँ लक्ष्मी, और एक बात मैं आपको नंदिनी बताऊं कि कुछ महिलाएं, हमारी माताएं नहीं जानती हैं कि झाड़ू का प्रयोग नॉर्मल विशेष दिन तो आज है ही, लेकिन झाड़ू जब नॉर्मल डे हो ना तब भी हमें कैसे प्रयोग करना है, उसके क्या-क्या उसके नियम होते हैं, उसके भी कुछ नियम है जो कि बहुत लोगों को नहीं पता।
जी।
तो मैं आपसे कह रही हूँ, जो भी माताएं मुझे सुन रही हैं, तो झाड़ू कभी भी नित्य हर समय कभी भी ऐसी जगह नहीं रखनी चाहिए जहां पर लोग आते जाते हो और उनकी नजर आपकी झाड़ू पर पड़े, इसलिए उसे छुपा कर रखना चाहिए। झाड़ू कभी भी खड़ी स्थिति में नहीं रखना चाहिए, उसे हमेशा लिटा कर रखना चाहिए, जिससे कि किसी को भी उसके जाते हुए दिखे ना। और दूसरा, वो बहुत आराम से लेटी होती है तो उसे किसी प्रकार की पीड़ा नहीं होती और लक्ष्मी जी हमसे रुष्ट नहीं होती है। मैंने देखा एक जगह पर, एक मेरे बहुत ही करीबी एक माता जी थी, महिला थी, उन्होंने ऐसा प्रभाव अपने जीवन में इस झाड़ू से दिखाया कि वो हमेशा उल्टा ही करती थी, झाड़ू खड़ी रखती थी और झाड़ू हमेशा दरवाजे के पास रखती थी। और मैंने देखा, मैं अनुभव के साथ कह सकती हूँ कि उनके घर में कभी भी शांति नहीं हुई, कभी भी किसी प्रकार से समृद्धि नहीं हुई और आज उनका घर तबाह है। इसलिए मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि इन सारी गलतियों को आप ना दोहराएं और इनको, इन सारी नॉलेज, जानकारी को अपने जीवन में उतारें, जिससे कि इस दिन आपको लाभ हो, नुकसान नहीं। क्योंकि हम त्यौहार लाभ के कारण मनाते हैं और अगर हमने उस चीज को ना समझ करके बिना जानकारी के कोई कार्य किया तो वो हमें नुकसान भी दे सकता है। इसलिए आप इन चीजों का ख्याल रखें, ध्यान रखें। दूसरी बात, आपने ये तो सुना कि झाड़ू खरीदनी चाहिए, कुछ छोटी-छोटी और भी चीजें हैं जो हमारे घर में इजीली मिल जाती है। जैसे कि आज के दिन विशेषकर हमें मार्केट से, बाजार से नमक लेकर के आना चाहिए।
जी।
नमक नकारात्मकता को दूर करता है, जिससे कि हमारे घर की जो नकारात्मकता है वो खत्म होती है। दूसरा, आपको इस दिन एक गोमती चक्र भी लाना चाहिए, एक कुबेर चक्र भी लाना चाहिए, जिससे कि आप लक्ष्मी के साथ अगर उसका पूजन करते हैं तो माँ लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है। क्यों? क्योंकि कुबेर माँ लक्ष्मी के मैनेजर हैं, कुबेर माँ लक्ष्मी के हर एक हिसाब किताब को संभालते हैं, इसलिए वो उनके साथ में बहुत ही सहज महसूस करती है, इसलिए कुबेर यंत्र को भी घर में लाना चाहिए। तीसरी बात, आप आज के दिन पांच कौड़ियां भी लेकर के आए, जो कि बहुत ही शुभ होती हैं। और बहुत सारी चीजों के साथ में एक बहुत ही विशेष चीज है जिसे कि हम लोग धनिया कहते हैं। सारी माताएं जानती होंगी, सभी को मालूम होगा कि धनिया हमारे गृह में, हमारे रसोई में बहुत आसानी से मिल जाती है, लेकिन आज आपको मार्केट से लेकर के आना है और साबुत धनिया, पिसी हुई धनिया नहीं, साबुत धनिया, हरी धनिया भी नहीं, जो कि साबुत होती है, उसे हमें घर लेकर के आना है।
जी।
नमक, धनिया, और बहुत ही विशेष कर ये याद रखना है कि इस दिन हमें किसी भी प्रकार से अपने गृह में, अपने घर में कोई भी हथियारदार कोई भी सामान लेकर के नहीं आना है, क्योंकि अगर हथियार वाला कोई सामान, हथियार धारदार कोई सामान हमारे घर में आता है, तब से लेकर के हमेशा साल भर तक वो हमें परिणाम हमेशा अशांति का देगा, हमारे घर में फिर शांति नहीं रह सकती। इसलिए उसे अवॉइड करें, उसे लेकर के ना आए। और एक बात, इस दिन जो भी चीज आप खरीदेंगे, चाहे आप नकारात्मक चीजों को खरीदें या सकारात्मक चीजों को खरीदें, आपको उसका तेरह गुना फायदा मिलेगा। इसीलिए बहुत नॉलेज के साथ और बहुत ध्यानपूर्वक इन चीजों को खरीदना है कि हमें नुकसान नहीं, हमें फायदा चाहिए। तो फायदे के लिए ये जान-, जानकारी होनी चाहिए कि हमें क्या खरीदना है और क्या नहीं खरीदना है।
कंचन जी, मैं आपसे अब ये जानना चाहूंगी कि धनतेरस के दिन क्या कुछ पूजा विधि विधान होता है, किस तरीके से हम पूजन करें कि हमारे घर में समृद्धि बढ़े।
हाँ जी, बिल्कुल। आ, हम जब धनतेरस का पूजन कर रहे होते हैं तो विशेषकर आज के दिन धन्वंतरी की पूजा होती है क्योंकि उनका प्राकट्य दिवस है। इसके बाद लक्ष्मी की पूजा होती है, गणेश जी की पूजा होती है और कुबेर जी की पूजा होती है। इन देवताओं के साथ में हम पूजन करते हैं। लेकिन विशेष जो मैं आपको पूजा बताने जा रही हूँ, जब हम धनतेरस का पूजा, पूजा विधि करने के बाद हमें एक, एक दिया का पूरा का पूरा गोला बनाना है, जो दिया तेरह दिए से बने हो और पूजन के बाद तेरह दिए लेने चाहिए। एक दिया जो यम के लिए हमें निकालना चाहिए, जो दक्षिण दिशा में रखना चाहिए, और एक दिया माँ लक्ष्मी के सामने पूजन स्थल पर रखना चाहिए। इसके बाद दो दिए आपके मुख्य दरवाजे पर, मुख्य द्वार पर रखने चाहिए। इसके बाद जो बचे हुए दिए हैं आप उन्हें अपने गृह के, अपने घर के सारे कोनों में रख दें, जिससे कि हमारे यहाँ किसी प्रकार की कोई नकारात्मकता ना रहे और सभी जगह उजेला, किसी भी कोने में अंधेरा ना रहे। और एक विशेष, जब आप दिया रख दें तो रात्रि के समय में जो आपने कौड़ी खरीदी हुई है उन कौड़ियों को लेकर के उन दियों के सामने आपको रखना है। इसके बाद वो कौड़ी और दिया सुबह के समय में आपको उठा करके अपनी जो तिजोरी है उसमें रखना है। और एक विशेष कर कि माँ लक्ष्मी को पान बहुत पसंद है, तो उस दिन आप पांच पान लें और माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। दूसरे दिन उन पान को आप बहते हुए जल में प्रवाहित करें, जिससे कि आपको किसी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा आपके सामने आए तो आप उसका सामना कर सकें और माँ लक्ष्मी या गणेश जी देवता आदि आदि देवता आपकी रक्षा कर सके। इसलिए इस कार्यविधि के अनुसार अगर आप पूजन करेंगे तो आपको निश्चित ही इसका लाभ मिलेगा। और धनतेरस जो कि लाभ के लिए है तो आपको विशेषकर इसका प्रभाव भी पड़ेगा, आपको दिखेगा कि आपको लाभ हो रहा है।
जी कंचन जी, अब मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, जैसा कि आपने बताया दीपावली का त्यौहार है, तो दियों को खरीदते वक्त किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
दियों को खरीदते वक्त हमें हमेशा ये याद रखना चाहिए कि हम भारत में रहते हैं और हम भारतवर्षी हैं। तो भारत में रहने के कारण सबसे पूर्व तो मैं ये कहूँगी कि अगर आप हमारे यहाँ के कुम्हार के द्वारा बनाए हुए दियों को अगर खरीदेंगे तो हमें एक नहीं, दो नहीं, कई सारे लाभ एक साथ मिलेंगे। एक तो जो हमारी आर्थिक व्यवस्था है वो हमारे यहाँ पर ही रहेगी, जो कि, जिसको कि हमारी सरकार कहती है कि जो हमारे यहाँ का बना हुआ प्रोडक्ट है वही खरीदना है। तो अगर हम अपने यहाँ का दिया खरीदेंगे तो हमारे कुम्हार को फायदा होगा और वो शुभ भी होता है, क्योंकि हम किसी प्रकार की और दूसरे दियों को खरीदते हैं तो हम नहीं कह सकते उसमें क्या पड़ा है, क्या केमिकल है, क्योंकि मिट्टी में किसी प्रकार की कोई भी नकारात्मक चीज़ या कोई ऐसा केमिकल नहीं होता जो हमारे शरीर को या हमारे घर में किसी प्रकार से किसी दूषित प्रभाव को हमारे घर में प्रभावित करे। इसलिए आप ये विशेष ख्याल रखें कि आप कुम्हार से बना हुआ बहुत ही देसी सा दिया खरीदें, जिसके जलने के बाद जब हम जलाते हैं ना, तो जलने के बाद जो मिट्टी अपना प्रभाव दिखाती है ना, वो हमारे जीवन पर, हमारे शरीर को लाभ देता है। इसलिए हमें शुद्ध मिट्टी का खरीदा हुआ दीपक ही जलाना है।
जी, आपने दी, दीपक को बताया कि कौन-कौन सी चीज़ें को ख्याल रखना चाहिए, कौन-कौन सी तेल को लेकर क्या कुछ कहना चाहेंगी कि जैसे कि सरसों का तेल पड़ता है, तेल को लेकर क्या कुछ बताना चाहेंगी कि इस तेलों को डालना चाहिए, क्या कुछ कहना चाहेंगे इसके बारे में?
बिल्कुल, हमारे यहाँ अ, बिल्कुल बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये कि हमारे यहाँ पे अ, हमेशा शुद्ध माना जाता है घी के दियों को।
जी।
इस दिन घी का दिया भी जलाना चाहिए, जिससे कि माँ लक्ष्मी को भी खुशी मिलती है। और बाकी अगर आपके पास घी नहीं है तो आप सरसों का तेल, जो कि ज-, जो हमारे यहाँ राई भी कहते हैं, सरसों भी कहते हैं, उस तेल से दिए को जलाना चाहिए, ना कि किसी प्रकार के और ऑयल जो हमारे मार्केट में आते हैं उनका हमारे जीवन पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। क्योंकि जो कड़ू तेल होता है ना, वो हमारे आंखों के लिए बहुत फायदेमंद होता है और जब वो मिक्स होकर के अग्नि में, यानी कि दिए के साथ में वो जब जलता है तो उसका प्रभाव हमारे आंखों के लिए बहुत ही अच्छा होता है।
जी।
इसलिए हमें हमेशा घी और तेल का दिया ही जलाना चाहिए।
जी, हम दियों की बात कर रहे थे, अभी हमने घी की बात की है। बत्ती का जो कहते हैं कि बाती का बड़ा महत्व होता है, तो बाती को बनाते वक्त या खरीदते वक्त किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
अरे बाती तो हम बहुत प्रकार से बना सकते हैं और ये अपनी अपनी पसंद होती है महिलाओं की, माताओं की, कि वो किस तरीके से बातियों को बनाती हैं।
जी।
कोई गोल करके बनाता है, कोई लंबी करके बनाता है, तो वो केवल उसका मतलब है कि ऑयल जो तेल है वो कैसे प्रवाहित उसमें हो सके और अच्छे तरीके से लौ कैसे जल सके, इसका, इसका मतलब होता है।
जी। हम्म हम्म। जी।
और बस ऐसे ही।
जी, खरीदारी की बात कर रहे थे, आपने बताया बहुत सारी चीजें खरीदनी चाहिए, मूर्तियों को लेकर किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए?
मूर्तियां जो कि जैसे कि हम त्योहार मना रहे हैं धनतेरस का, तो मूर्तियां हमेशा मिट्टी की ही खरीदनी चाहिए, या फिर अगर हम मिट्टी की ना खरीदें तो सोना, जैसे कि मैंने पहले ही बताया है कि इस दिन सोना और पीतल चांदी खरीदना चाहिए। तो अगर आप समृद्ध हैं और आपके पास इतना आ, मन है, हृदय है, तो आप पीतल की मूर्ति या सोने की मूर्ति, चांदी की मूर्ति खरीदें, या नहीं तो फिर शुभ शुभता के लिए जाए तो मिट्टी की मूर्ति माँ लक्ष्मी और गणेश जी की मूर्ति खरीदनी चाहिए। क्यों? क्योंकि गणेश जी लक्ष्मी जी के साथ में होते हैं तो हमारे जीवन में बड़ा अच्छा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि गणेश जी बुद्धि और विवेक के देवता हैं और माँ लक्ष्मी ये हमारी धन की देवी हैं। इसलिए धन जब आता है ना तो विवेक हमेशा मर जाता है, इसलिए हमेशा गणेश के साथ ही लक्ष्मी जी का पूजन होना चाहिए, जिससे कि विवेक भी बना रहे और हमारी संपत्ति जो है, जो आने से हमारा बुद्धि विवेक बिगड़े ना और हम उसे सही जगह यूज कर सके। इसलिए माँ लक्ष्मी गणेश जी के साथ में विराजमान है, क्योंकि ये दत्तक पुत्र है।
जी कंचन जी, मैं आपसे अब ये जाना, कपड़ों को लेकर किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए?
बहुत अच्छा प्रश्न है। कपड़े जो कि हमें नहीं मालूम होता है, हम किसी भी प्रकार के दिवाली में नए कपड़े हमारे यहाँ खरीदने का रिवाज है, चलन है, तो उस दिन हमें ये ख्याल रखना चाहिए, ये विशेष कर ध्यान रखना है कि किसी भी प्रकार से कपड़े काले ना हो, किसी भी प्रकार से कपड़े नीले ना हो।
जी।
नीला और काला रंग धनतेरस के दिन वर्जित है, उसे आप ना खरीदें। इसका प्रभाव आपके जीवन में गलत पड़ेगा, बहुत ही नकारात्मक ऊर्जा इससे निकलती है। और वो जो उस दिन के नक्षत्र हैं, उस दिन ये काला और नीला बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए।
तो Prime Tv से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका कंचन जी। ये थी हमारे साथ कंचन द्विवेदी, जो कि बताया कि किस तरीके से हमको धनतेरस पे कौन-कौन सी चीज़ें खरीदनी चाहिए, कौन-कौन सी चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए, जिससे हमारा कोई भी नुकसान ना हो। आज के लिए बस इतना ही। देश।